हेलो गोड मॉर्निंग इस्टूरेंट्स आज आपका यह चैप्टर खतम हो जाएगा और इसमें दो एनिमल अपने रह रहे हैं एक तो गूंगा स्नेल और एक स्लक दो अपने पास में यहां पे हैं अब इसका हलागी इतना कुछ नहीं है थोड़ा बहुत एक दो नंबर के कु होंगा को तो यहां पर यह जो है जिसको अपन अक्सर क्या बोलते हैं संख अगर जो मंदिर वगरे में संख होता है तो उस संख के अंदर यह रहता है तो इसका जो मेंटल है उपर का जो कवर होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है तो इसे पन क्या बोलते हैं मे तो आप देखो खेतों वगरों में या अपने जो गार्डन वगर है उसमें यह आसानी से आपको मिल जागा क्योंकि यह थोड़ा सा एक्वेटिक एनिमल है तो इसलिए जो है पानी वाली जगे पर यह जादा मिलेगा फिर उसके बाद में यह रात को दिन में यह जो है अधिक हार भी बोर है यानि की साका हरी है पत्ति वगरे हैं या प्लांट्स के पार्ट से उननी को यह खाता है जो है हाम पहुंचाता है फिर यह देखो अगर आप देखो तो कभी आपने देखा होगा उसको उठाके तो उसके नीचे वाले इससे यह पैर निकालता है जैसे फुट बोलते हैं और बहुत धीरे और अगर आप थोड़ा हाथ भी लगा के देखोगे तो बहुत कि यह साका हारी होता है उसमेंट्स की अधिकतल रीफ certains चीज़ों को यह बहुत ज्यादा नुक्सान पहुचाता है फिर यहां पर देखो कुछ यहां पर इसके वह भी डिरखें कि सबसे बड़ा जो स्नेल है वह कौन सा है अकेटिना फुली का अब यह कुछ नाम है को कि इसमें अधिक तर आप से नाम ही पूचे जाएंगे कि सबसे बड़ा कौन सा है तो य जो लोजिकल नेम देखते हैं तो यह अकेटिना फुली का फिर उसके बाद में यह जो है यह बहुत ज्यादा जो प्लांट से यह गार्डे ने उनमें यह नुक्सान पहुचाता है और जो कई आपने बाद में वेजिटेपल है जैसे मूम फुली है अब मूम फुली क्या हो अब अगर अगर क्लाचिन इस टोड़े शथे दो देख लें तो यह करेकटर कैसे हैं कि इसका जो बोड़ी है वो बोड़ी आपको कि से में डिवाइड नहीं कि दिखेगी यानि कि पूई भी years थोगर तेंसे नहीं दिखेंगे उसके बाद में अगर आपन सिमीट्री दिखें सम्मिटी देखें हैं तो वह भी आश्ममित है कहीं से भी ना तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है जिससे आपन देख के पैचानते हैं कि इसके ऊपर एक कठोर आपरन होता है बहुत बड़ा सा कठोर या जिसको आपके सकते हो सॉलिड कवर होता है जिसे अपन मेंटल बोलते हैं और वो किसका मनाव होता है कैल्सियम कार्बोनेट का फिर उसके बाद में देखो जो इसको पैचानने का आप इसकी और यह कोशन अक्सर आता भी है इसमें वन पेर ओफ आइज होती है वो तो चलो कोई वाली बात नहीं है ल मेंटिकल के ऊपर इस परसक के ऊपर आइस पाई जाती है तो यह इसके लिए बहुत इंपर्टेंट करेक्टर है फिर अगर अपन क्लासिफिक्रिक्रिक्रिशन देखते हैं तो फाइलम है वो मॉलस्का है अगर अपन क्लास देखते हैं दो गैस्ट्रो बोड़ा है फिर अग करेक्टर हैं तो आप जैसे मालीचे कि अपर से तो बहुत कठोर दिख रहा है लेकिन अगर आप अंदर देखोगे तो इसकी बाड़ी बहुत ज्यादा सॉफ्ट होती बिल्कुल कोमल सी होती है और इसमें जो है किसी तरीके से जो है आपको अंदर की तरफ कोई भी चीजें इ ठीके फिर उसके बाद में अगर आपन इसको इसमें देखे इसका एनिमल निकालके तो इसमें आपको हैट पोर्शन भी मिलेगा मेंटल पोर्शन भी मिलेंगे कुछ फूट पोर्शन भी इसमें दिखाई देंगे तो यह थोड़ी से इसमें पार्ट दिखाई देते हैं ले अगर करेक्टर है तो यह यह और और किसी में आपको मिलेगा भी नहीं कि टू पियर यानि चार यहां पर सब्सक्राइब और उसमें जो पीछे वाले बड़े हैं उनके उपर क्या होती है फिर उसके बाद में अगर अगर अपन इसकी इंटर्नल देखें तो इसमें आपको जो सर्कुलेटर सिस्टम में जो परी संचन टंट्रे वह कैसा मिलेगा ओपन यानि कि यहां पर कोई हर्ट कोई वेंस कोई वैसल्स वगरे आपको नहीं मिलेगी फिर अगर अपन रेस्पिरेशन देखते हैं तो यह गिल्स से करता है और इनके गिल्स को हम बोलते हैं टीनीडिय कि यह मुव से कर लेता है फिर उसके बाद में देखो कि इसका जो मेंटल है वो मेंटल इसी जो रिजन इसकी जो बॉड़ी है उसी बॉड़ी के सिक्रिशन से बनता है तो इसलिए इम्पॉर्टैंट है पिर अगर आम इसको और ऊसम देखें तो यह बाइस एक्सल यानि मेल और फीमेल जो हैं वो एक साथ ही होते यहां पर तो यह जो स्ट्रक्चर है यह स्ट्रक्चर किसकी हो गई आपके स्नेल की या जिसको अपन जो लोजिकल में क्या मोलते हैं है अब उसके बाद में जो लाज्ट टॉपिक है और इसी से रिलेक्टेड है थोड़ा सा अं होता है तो यह सबसे में डिफ्रेंस है कि अगर आपके सामने में एक स्नेल रख लूँ तो जिसमें बड़ा मेंटल है वो तो आपका स्नेल है और जिसमें है लेकिन छोटा है तो वह आपका क्या हो गया अब यहां पर भी रेखो कि यह भी आपको अधिकतर जो खेत वगर होत और बहुत सारा जो यह भी फसलों को यह क्रॉप्स को नुक्सान पहुंचाते हैं अब यहां पर कुछ एक्जाम्पल्स हैं जो अकसर पूछे जाते हैं एक है ब्लैक स्लग जिसका साइंटिफिक नेम है लेविकॉलिस एल्टे यह सारी फोटो मैं आपको बेज रही हूं यह सबसे ज्यादा निम मोगते यह ससला तो यह यह यो यह स्पेशल की नियसे प्लांट है उसको भी मोगते है उसके अलावा यह पां आ पानक्रते आपके प्लान्ट पर भी फ़ेक्ति फिर उसके बाद में एक और है स्लेटी स्लक ग्रे कलर की स्लक होती ही इसी भी आप फटो देखो इसकी एना डेंस और यह जो है यह अधिकतर मेज जो क्रोप होती है मक्के की जो क्रॉप है उस पे बहुत-जादा यह उसको हाम पहुंचाती है फिर एक ब्राउन श्ल में प Kenya इसके ऐचता मिहां तो में अपि पितनी भी अम्लिण जादाwel कंग Лव में और अगल मिफूमा या इसके बाद में अगर है उसकी आईइंट्पीकीशन एक के इस पर dependence कम होगा बाकि इसके जो भीहां है वह बहुत ज्यादा लंबी पतली और बिल्कुल स्पाइसी स्लाइमी आपको मिलेगी और अगर आप उठाओगे भी तो यह बिल्कुल गिर जाएगी क्योंकि हरसमेस में से जो है लसलसा सा या स्लाइम जैसा जो प्रड़क्ट है वह निकलता रहता है फिर यहां पर अगर आ लंबा है लेकिन उस पर जो मेंटल है वह नहीं के बराबर है फिर अगर हम देखें तो यह आगे से थोड़ा सा में ब्रॉड मिलेगा चोड़ा मिलेगा लेकिन पीछे की तरफ यह बिल्कुल निकोला या पतला साब को दिखाई देगा फिर इसके बाद में इस पर भी टू बिलेगे टेंटिकल मिलेगे और फर्लू शखाघंख or उसके बाद में इसमें बीचे वाली Tentacles रहॅ अगशा पनाफंणी होती हैं फिर यह बीगता है वेजहरा होता है ऐस होती है दो चलते हैं और रहां को चलते है और यह स्काश कोणा के यह बहुता है और उसके बाद में अगर आप इसकी बॉड़ी स्ट्रेक्चर से देखिए तो इसका जो नीचे वाला भाग वह बिल्कुल कैसा होता है चप्टा होता है अगर यह उल्टा पड़ा हो तो यह बिल्कुल जैसे अपने आलू का चिल्के होते हैं उस तरीके से यह आपको दिखाई देगा तो यह आज आपका चेप्टर यहां पर complete हो गया है अब आपका है टोगरा एक में complete हो जाए तो फिर अपन इसका revision start करेंगे